जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय मार्गशीर्ष मास पूर्णिमा तिथि की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज की इस विशेष वीडियो में हम आपको मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि के संबंध में सारी जानकारी देने जा रहे हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस वर्ष की अंतिम पूर्णिमा अर्थात वर्ष 2023 की अंतिम पूर्णिमा मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि किस दिन को आ रही है, पूर्णिमा तिथि का शुभ मुहूर्त कौन सा है और पूर्णिमा तिथि के दिन भगवान जी की पूजा आराधना कैसे करनी चाहिए, सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि आप सभी जानते हैं कि हमारे हिंदू धर्म में पूर्णिमा तिथि का विशेष महत्व बताया गया है। हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार पूर्णिमा का व्रत रखकर भगवान श्री सत्यनारायण स्वामी जी की कथा करने या सुनने मात्र से श्री हरि विष्णु भगवान जी की और महालक्ष्मी माँ की अनंत कृपा की प्राप्ति हो जाती है। जो भक्त पूर्णिमा का व्रत रखते हैं अर्थात सत्यनारायण भगवान का व्रत रखते हैं, उनके घर में सुख, शांति और आनंद आ जाते हैं। महालक्ष्मी माँ की उस घर पर विशेष कृपा बन जाती है और पूर्णिमा तिथि के दिन विशेष रूप से दान पुण्य आदि का बहुत ज्यादा महत्व बताया गया है। तो अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से वर्ष 2023 की जो अंतिम पूर्णिमा है वो मार्गशीर्ष मास की पूर्णिमा तिथि है और इस वर्ष 2023 में मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि 26 दिसंबर दिन मंगलवार को है। जी हाँ, मार्गशीर्ष मास की पूर्णिमा तिथि 26 दिसंबर दिन मंगलवार को है। इसी दिन भगवान श्री दत्तात्रेय जी की जयंती भी है, अर्थात उनका अवतार दिवस भी है। भगवान श्री दत्तात्रेय जी ब्रह्मा, विष्णु और महेश के अंशा अवतार हैं। यहाँ पर हम आपको ये भी बता दें कि मार्गशीर्ष मास को अगहन मास भी कहा जाता है। तो मार्गशीर्ष मास की पूर्णिमा अर्थात अगहन मास की पूर्णिमा 26 दिसंबर दिन मंगलवार को है। पूर्णिमा तिथि का आरंभ 26 दिसंबर दिन मंगलवार को सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट पर हो जाएगा और पूर्णिमा तिथि की समाप्ति 27 दिसंबर दिन बुधवार को सुबह छह बजकर दो मिनट पर हो जाएगी। हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में स्पष्ट बताया गया है कि पूर्णिमा तिथि का संबंध चंद्र देवता से है और 26 दिसंबर दिन मंगलवार की रात्रि में ही चंद्रदेव के दर्शन होंगे, इसलिए पूर्णिमा तिथि 26 दिसंबर दिन मंगलवार को ही मानी जाएगी। अगर प्रातःकाल सूर्योदय होने के अनुसार देखा जाए तो भी पूर्णिमा तिथि 26 दिसंबर दिन मंगलवार को ही है।
तो मार्गशीर्ष मास के पूर्णिमा तिथि 26 दिसंबर दिन मंगलवार को है। तो अब हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं कि पूर्णिमा तिथि के दिन भगवान जी की पूजा आराधना कैसे करनी चाहिए। तो मार्गशीर्ष मास की पूर्णिमा तिथि के दिन आप सुबह जल्दी उठ जाएं, नहा धोकर पवित्र हो जाएं। नहाने के जल में थोड़ा सा गंगा जल मिला लेना चाहिए, इससे गंगा स्नान का पुण्य फल मिल जाता है। अगर घर में गंगा जल नहीं है तो नहाते समय हर हर गंगे हर हर गंगे इस तरह गंगा मैया के नामों का बारंबार उच्चारण कीजिए तो भी गंगा स्नान का पुण्य फल मिल जाएगा। इसके पश्चात श्री हरि विष्णु भगवान जी की, महालक्ष्मी माँ की आप पूजा आराधना कीजिए। अपने घर के मंदिर में भगवान जी का पूजन पूरी श्रद्धा भावना से करना चाहिए। अगर आप पूर्णिमा का व्रत रखते हैं तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अगर आप पूर्णिमा का व्रत नहीं भी रखते तो भी भगवान जी की पूजा आराधना तो सबको पूरी श्रद्धा भावना से करनी ही चाहिए। श्री हरि विष्णु भगवान जी की, महालक्ष्मी माता की और श्री राधा कृष्ण भगवान जी की पूजा आराधना धूप, दीप, फल, जल आदि से करनी चाहिए। सृष्टि के पालन करता श्री हरि विष्णु भगवान जी को गंध, पुष्प, फल, फूल और वस्त्र अर्पित करें। पूजा से पहले एक कलश में जल भरकर रख लेना चाहिए, थोड़ा सा गंगा जल उसमें मिला लेना चाहिए। पूरी श्रद्धा भावना से भगवान जी की पूजा आराधना करने के पश्चात भगवान को दूध और फल का भोग लगाना चाहिए। अगर आपने भगवान की विशेष कृपा को प्राप्त करना है तो पूर्णिमा तिथि के दिन आप खीर बनाकर भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी को, भगवान श्री राधा कृष्ण जी को भोग लगाएं। भोग लगाने के पश्चात उस खीर के प्रसाद को आप स्वयं खाएं और परिवार वालों को अवश्य खिलाएं। इससे भगवान की बड़ी ज्यादा कृपा की प्राप्ति हो जाती है। पूजन के पश्चात भगवान जी की आरती कीजिए। आरती करने के पश्चात जिस कलश में आपने जल भरकर रखा हुआ है उस कलश का जल आप थोड़ा-थोड़ा चरणामृत के रूप में पी लीजिए और बाकी जल को आप घर में सभी जगह पर थोड़ा-थोड़ा छिड़क दीजिए। इससे घर की शुद्धि हो जाती है। जो नकारात्मक ऊर्जा किसी कारण से घर में हो वो सब दूर हो जाती है और भगवान की कृपा मिलती है। तो इस तरह से पूर्णिमा तिथि के दिन आपने भगवान की पूजा आराधना करनी है। इतना करने मात्र से भगवान की बड़ी ज्यादा कृपा मिलती है। इस दिन आपने विशेष रूप से ध्यान में रखना है कि प्याज और लहसुन का प्रयोग आपने घर में बिल्कुल भी नहीं करना है और घर से बाहर भी आपने प्याज और लहसुन वाली कोई भी चीज नहीं खानी है। सायंकाल में आप फिर से भगवान जी की पूजा आराधना कीजिए। भगवान की भक्ति करने से, भगवान की पूजा आराधना करने से जीवन में सुख, शांति और आनंद आ जाते हैं, मनोकामनाएं पूरी होती हैं और सबसे बड़ी बात, भगवान के श्री चरणों में मन लग जाता है, दुख दूर हो जाते हैं। मनुष्य का भगवान के चरणों में प्रेम हो जाता है तो उससे सदा के लिए जीवन में आनंद आ जाता है। तो मार्गशीर्ष मास की पूर्णिमा तिथि के संबंध में सारी जानकारी आपको दे दी गई है। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से आज की इस विशेष वीडियो को देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की पूर्णिमा तिथि की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। महालक्ष्मी माँ का सदा के लिए आपके घर में वास हो, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय पूर्णिमा तिथि की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।